आपके सामने ये जो dish है, कैसी लग रही है आप सबको? टेस्टी, डिलीशियस ना? ये tinde ki sabji है जो ज़्यादातर सबको पसंद नहीं आती है, पर अगर टिंडे को इस तरीके से बनाया जाए तो सबके मुंह में पानी आ जाए और खाने वाले तारीफ़ करते करते थकेंगे नहीं, ये गारंटी है मेरी। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SGfoodworld में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए शाही tinday ki recipe, जो इतनी स्वादिष्ट है कि सबको लगेगा बिल्कुल आप बाज़ार से ही लाए हैं। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले SGfoodworld को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल बटन भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली सारी recipes की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। शाही टिंडे बनाने के लिए आपको लेने होंगे आधा किलो टिंडे, जिसे पीलर की मदद से छील लेंगे। छीलने के लिए आप नाइफ़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ध्यान रखिए आपको बारीक छीलने हैं। टिंडों को अच्छे से धो लेंगे और सुखा लेंगे। ये स्टफिंग टिंडे बनाएंगे हम। टिंडों के ऊपर से एक छोटा सा पीस कट कर देंगे, जैसे मैं आपको इस वीडियो में करके दिखा रही हूँ। इसी टुकड़े से हमें इसे ढकना भी है, तो ज़्यादा पतला नहीं करना, जैसे मैंने आपको करके दिखाया बिल्कुल वैसे ही। कटिंग करने के बाद अब टिंडों को स्कूप आउट करना है, मतलब उसका गूदा निकालना है। तो मैंने यहाँ पीलर का इस्तेमाल किया है, आप स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ध्यान से स्कूप करिएगा, जैसे मैं करके दिखा रही हूँ। टिंडे में कहीं भी छेद नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसी टिंडे में हमें फिलिंग करनी है। बाकी सारे टिंडों को भी ऐसे ही स्कूप कर लेंगे। जो सारे टिंडे हैं हमने उसका गूदा निकाल लिया है। ये गूदा वेस्ट नहीं करेंगे, इसी से हम फिलिंग करेंगे। अब जो टिंडों का गूदा हमारे पास है, इसमें सारे मसाले मिक्स करके एक बहुत अच्छी स्टफिंग बनाएंगे। तो ऐड करते हैं 1.5 टीस्पून kasturi methi, 3 teaspoon dhaniya powder, नमक 1.5 टीस्पून, 2 टीस्पून saunf powder, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे, तीन चौथाई टीस्पून मिर्च, तीन चौथाई टीस्पून ही haldi. स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप हाथ से मिक्स करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। देखिए मैं हाथ से ही मिक्स कर रही हूँ। हाथ से मिक्स करने पे स्टफिंग बहुत अच्छी बनती है, क्योंकि मसाले भी एक तो अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, अलग-अलग नहीं रहते। इस स्टफिंग को अच्छे से बाइंड करने के लिए और एक क्रीमी टेक्सचर देने के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ 50 ग्राम grated paneer. ये भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। रेडी है हमारी स्टफिंग। अब जो टिंडे हमने स्कूप आउट करके रखे थे उसमें ये स्टफिंग भरते जाएंगे और जो बारीक लेयर हमने कट करके रखी थी टिंडे की, उससे ढक देंगे। टूथपिक से इसे बंद कर देंगे।
टूथपिक की जगह आप धागा भी यूज़ कर सकते हैं, इससे स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। बाकी सारे टिंडे भी ऐसे ही तैयार कर लेंगे। अब हाई फ्लेम पे कुकर गरम कर लेंगे और ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून मेल्टेड घी। घी हल्का गरम हो जाए तो उसमें डालेंगे चुटकी भर Hing और तीन चौथाई टीस्पून जीरा। जीरा जैसे कि आप जानते हैं डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और ऐड करेंगे onion, दो चॉप किए हुए। प्याज थोड़ा सा भुन जाए, कलर ट्रांसलूसेंट हो जाएगा, आपको दिख जाएगा। ज़्यादा नहीं भूनना है, जब तक इसका कच्चापन चला जाए तब तक ही भूनना है। उसके बाद ऐड कर देंगे टमाटर। यहाँ मैंने दो टमाटर लिए हैं, इसे मिक्सी में पीस लिया है। मीडियम साइज़ टमाटो लेने हैं आपको, इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। आप देख सकते हैं gravy ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है, साइडों में आपको दिख रहा होगा। अब एक एक करके सारे मसाले ऐड करेंगे। तीन चौथाई टीस्पून haldi, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। मैंने यहाँ पे एक चौथाई टीस्पून लिया है, पर आप जैसे कि जानते हैं स्टफिंग में भी बहुत हमने नमक डाला है, तो आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो टीस्पून dhaniya powder, आधा टीस्पून देगी मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी में। एक चौथाई टीस्पून लाल कुटी मिर्च, एक टीस्पून saunf powder, आधा टीस्पून kasturi methi. मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है। टिंडे आपने कई तरीके से बनाए होंगे, पर इस तरीके से बनाने पर इसका टेस्ट सबसे अच्छा आता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब मसाला भुन जाए तो इसमें डालेंगे ढाई टीस्पून मलाई। आप खोया भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे घर की फ्रेश मलाई यूज़ कर रही हूँ। मलाई ऐड करते समय फ्लेम को लो कर दीजिएगा। एक मिनट के लिए इसे धीमी आंच पर पकाएंगे। एक मिनट बाद इसमें ऐड करेंगे पानी, आधा कप यानी कि सौ एम एल। अब जो स्टफ़ किए हुए टिंडे हमने रेडी किए थे वो इसमें एक एक करके ऐड करते जाएंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे ऐड करते जाएंगे ताकि जब हम विसल लगवाएं तो सारे अच्छे से पक जाएं। अब टिंडों को कोट करेंगे gravy से। कुकर बंद कर देंगे। हाई फ्लेम पे दो विसल आने तक इसे पकाएंगे। विसल आने के बाद स्टीम नहीं निकालनी है, इसे स्टीम से पकने देंगे। अब कुकर खोलेंगे जब कोई स्टीम ना रह जाए और इसे स्पून से चेक करेंगे कि ये पके हैं या नहीं। बिल्कुल अच्छे से पक गए हैं ये। अब इसमें ऐड करेंगे तीन चौथाई टीस्पून आमचूर पाउडर। हल्के हाथ से मसाले को मिक्स करेंगे।
और रेडी है ये बिल्कुल। गर्मा गर्म सर्व करें चपाती के साथ, पराठों के साथ या किसी भी स्टफ़ पराठों के साथ। बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। अपने सजेशंस एंड कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। भूलिएगा मत इस रेसिपी को शेयर करना अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार recipes के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।